Hello everyone, welcome back to the channel guys, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं, एक notice को उपर जो जारी की गई है scholarship section से, यह जारी की गई है 11 अक्टूबर को, ठेक है, कल के date पे जारी की हुई है यह, और यहाँ पास आप लोग देख पार होगे guys, यह important है, इस notice में बताया गया है guys, कि all the students from Bihar State are informed here by that, verification of post-metric scholarship form of the academic year 2019-20, 2020-21 and 2021-22 are in progress, अगर आप Bihar State से बिलॉंग करते हो, ठेक है, और अगर आपने 19-20 का scholarship form नहीं भरा है, या फिट 21 का नहीं भरा है या फिट 21 और 22 का नहीं भरा है भी तक, तो आप भर सकते हो, आप तीनों का भी भर सकते हो, ठेक है, अगर आपने 19 का न 20 भरा तो 20 का भर सकते हो, और 21 का भी भर सकते हो, ठेक है, इसके लावा guys यहाँ पस बताया गया है, कि अगर आपने post-metric scholarship form भर लिया है, और अभी तक आपने उसका hard copy जो है ना, scholarship section में जमा नहीं किया है, तो आप कीजिए जल्द से जल्द, इसमें बताया गया है, ठेक है, जो भी document लगने है, उसके साथ, attach कीजिए, और scholarship section में आप लोग जमा कीजिए, hard copy उसका, ठेक है, और इसके लावा बताया गया है, पस, points mention किये गया है, जो आप लोग को जानना बहुत जरूरी है, और धान में रखना है आपको, ठेक है, फर्स्ट पॉइंट में बताया गया है, due to access load on server student, are kindly request that, do not wait for the last date of application, ठेक है, आप लोग जल से जल अपना application form भर लिजे, last date का wait मत कीजिए, ठेक है, और second point में बताया गया है, कि जो account number होगा, वो आपके नाम पर ही होना चाहिए, कोई joint account है, तो ये accept नहीं किया जाएगा, ठेक है, इसके लावा, third point में बताया गय अगर आपने personal scholarship में form भरा है, तो आप इस scholarship के लिए form नहीं भर सकते हो, अगर आप भरते हो, तो दोनों reject कर दिया जागे, यहाँ पास लिखा गया है, ठेक है, और जो last date है guys, जो important है, आप लोग के लिए जानना, ठेक है, last date है, 31st October 2021, ठेक है, तो अभी आप लोग के पास